पहले चरण के मतदान के बाद ऐसी हवा निकली है कि 400 पार की दुहाई देने वाले, 400 पार का नारा देने वाले, वो भी अब गायब है मैदान से। और अब इस पहले चरण की वोटिंग में जो कम परसेंटेज निकल करके सामने आ रहा है, कम परसेंटेज जो है वो वोटिंग जो आंकड़े बता रहे हैं, ऐसे में प्रधानमंत्री का बयान निकल करके सामने आया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मैं प्रधानमंत्री इसलिए कहता हूं बार-बार ताकि लोगों को पता रहे कि साहब देखिए क्या से क्या हो रहा है। लगातार हर जगह लाल किले के से 15 अगस्त को इस बार 6 महीने पहले लाल किले से ऐलान कर दिया था कि तीसरी बार मेरे कार्यकाल में झंडा मैं यहीं से फहराऊंगा। तो अब वही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो कह रहे हैं कि साहब वोट देने के लिए जरूर निकलिए। कम वोटिंग हुई है, उसके बाद में चिंता की लकीरें सीधे पीएमओ कार्यालय तक पहुंच गई। और प्रधानमंत्री कार्यालय से भी बताया गया कि साहब अगर ये वोटिंग कम हो रही है तो फिर पता नहीं क्या हो जाएगा, क्योंकि आज जिस तरीके से वोटिंग कम हुई है, हर जगह पर, हर जगह पर हर अखबार में यही आंकड़ा चल रहा है कि 2014 में ऐसा था, 2019 में ऐसा था और 2024 में वैसा हुआ है। मैं आपको कुछ अखबारों की और अलग-अलग जो है कटिंग भी आपको दिखा दूंगा। अब लोग जो है वो इस बात को देख रहे हैं कि 2014 में जब नरेंद्र मोदी आए थे तो वोटिंग परसेंटेज बढ़ा था। मनमोहन सिंह की सरकार को लेकर के लोगों की नाराजगी थी, गुस्सा था, तो वोटिंग परसेंटेज बढ़ा था। लेकिन अब 2019 में भी फिर और बढ़ा और उसके बाद में अब 2024 में नरेंद्र मोदी जिस तरीके से 400 पार की बात कर रहे थे कि विपक्ष तो कहीं पर है नहीं, हम ही रहने वाले हैं, हम ही रहेंगे यहां पर, और लोग जो है वोट करने के लिए नहीं आ रहे हैं। मोदी जी को यहां तक भी कहना पड़ गया, चाहे आप किसी को टिकट दीजिए, किसी को वोट दीजिए, लेकिन वोट दीजिए। मैं मोदी जी का बयान आपको सुनाऊं उससे पहले एक छोटा सा जो है वो आज का किस्सा बताता हूं। पुष्पेंद्र है किसान नेता, उन्होंने कहा कि 400 रुपए में टिकट खरीद ली फिल्म की, फिल्म की 400 रुपए में टिकट खरीद ली, और फिल्म तो पहले ही घंटे के अंदर पता चल गया कि फ्लॉप पिक्चर है। अब अगले 6 घंटे कैसे बैठ करके इस पिक्चर को देखेंगे? समझ रहे हैं आप इस बात को? मतलब कि 400 रुपए के अंदर पिक्चर की टिकट खरीदी, लेकिन पहले घंटे में पिक्चर पता चल गया। अब आगे के जो 6 चरण का चुनाव होना है, अभी पहले ही चरण में जो है, पहले ही घंटे के अंदर पिक्चर फ्लॉप हो गई। ये अखिलेश यादव भी बार बार इस बात को कह रहे हैं, तेजस्वी यादव भी बार बार इस बात को कह रहे हैं कि पिक्चर पहले ही हफ्ते के अंदर फ्लॉप हो चुकी है। पहले ही जो है वो चरण में पता चल गया है कि साहब मामला खत्म है। और बताया ये जा रहा है, कई राजनीतिक विश्लेषक इस बात को कह रहे हैं कि 102 सीटों में से india गठबंधन का 70 के आसपास सीटें आ रही है। अगर सच में ऐसा ही है तो फिर वाकई BJP के लिए बहुत चिंता की बात है। बात ये तो रही रही, लेकिन इसके साथ साथ कुछ बातें मैं आपको ये भी दिखाने वाला हूं कि कैसे पूरा सब कुछ ताक पर रख दिया गया वोटिंग के लिए, लेकिन वोट तब भी नहीं, नहीं आए। वोट देने जा रहे हो तो राम जी को याद रखना, ये करना वो करना, तमाम तरीके की अपील BJP के आधिकारिक हैंडल से की गई, लेकिन वोट तब भी नहीं आया। और मोदी जी की चिंता यही है कि इतना सब कुछ करने के बाद में भी वोट अगर नहीं आ रहा है, वोट करने के लिए लोग अगर नहीं निकल रहे हैं, तो फिर क्या किया जाएगा। मोदी जी क्या कह रहे हैं, एक बार चंद सेकंड में उनके बयान को सुन लीजिए।
देशवासियों से आग्रह करूंगा, एनडीए की जीत आप पक्की कर रहे हैं, मैं सर झुकाकर आपका आभार व्यक्त करता हूं। लेकिन जो लोग मतदान नहीं कर रहे पहले चरण में, लोकतंत्र की ये सबसे बड़ी ताकत होती है। आप किसी को भी वोट दें, लेकिन वोट जरूर दें। हमें वोट में कभी भी उदासीनता नहीं करनी।
सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर इस कम वोटिंग से BJP को फायदा हो रहा होता, इस कम वोटिंग से BJP की सरकार बन रही होती, तो क्या तब भी नरेंद्र मोदी की प्रतिक्रिया यही आती? तो क्या तब भी नरेंद्र मोदी इसी प्रकार से बोलते? हाँ, वो बात सही है कि एक देश के प्रधानमंत्री के तौर पर जब भी वोटिंग का दिन होता है तो वो लिखते हैं बाकायदा, लोगों को कहते हैं कि आप जाइए वोट करिए। लेकिन ये चिंता जो अब हर राजनीतिक विश्लेषक से लेकर के और हर पत्रकार इस बात को व्यक्त कर रहा है कि ये कम वोटिंग BJP के लिए बड़ा खतरनाक है, ज्यादा वोटिंग होगी तभी BJP जीतेगी। कई कल पत्रकारों का मैंने आकलन आपको दिखाया और कई ऐसे पत्रकार जो सरकार के जबरदस्त समर्थक हैं, सुधीर चौधरी तक भी जो है वो विश्लेषण करके दिखा रहे हैं। नौ नौ पॉइंट में अगर इस बात को बता रहे हैं कि BJP की हवा नहीं है, तो आप समझ लीजिए कि स्थिति क्या है। मैंने सुबह जो है विस्तार से खबर बताई कि सुधीर चौधरी कह रहे हैं कि भाई इस बार ये नहीं हुआ है, वो नहीं हुआ है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, राम मंदिर का अगर उद्घाटन के टाइम पर ही चुनाव हो जाता तो बहुत फायदा होता।
अब अगर चाचा के मूछ होती, चाची का अगर मूछ होती तो उसको चाचा ना कहते। जो बात चली गई सो चली गई साहब। अब की बात करिए और आगे की बात करिए। अब की बात ये कि क्या अभी BJP स्थिति के अंदर है कि BJP की वाकई 400 पार हो रही है? क्या BJP इस स्थिति के अंदर है कि BJP तीसरी बार सरकार बनाने की भी कंडीशन में है, या अब जो है वो स्थिति खराब हो चुकी है, बिगड़ चुकी है? ये बड़ा सवाल है। कुछ मैं आपको जो है प्रतिक्रिया दिखाता हूं। कुछ आप देखिए, ये BJP के ऑफिशियली ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया। क्या लिखा गया साहब इसके अंदर? इसके अंदर लिखा गया, देखिए BJP बिहार के ट्विटर हैंडल से लिखा गया और बिहार में ही सबसे कम वोटिंग हुई है 44%। वोट देने जा रहे हैं तो ये जरूर याद रखिएगा, रामलला का मंदिर किसने बनवाया। वोट देने जा रहे हैं तो ये याद रखिएगा, रामलला का मंदिर किसने बनवाया। सुबह साढ़े नौ बजे कल इस बात को BJP के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया। इससे बेशर्मी की बात और कुछ नहीं हो सकती है। जब चुनाव आयोग के नियम कायदे साफ तौर पर ये कहते हैं कि आप कोई झूठी बात, गलत बात, कोई किसी को भड़काने वाली बात और धार्मिक तौर पर आप वोट नहीं मांग सकते हैं। एक भी चीज ऐसी नहीं है जो BJP के इस ट्वीट के पक्ष में जाती हो। सारी चीजें ऐसी हैं कि अगर ये ट्वीट किसी और ने किया होता, किसी और पार्टी के नेता ने किया होता, तो अभी तक तो न जाने उस पार्टी के ऊपर चुनाव आयोग हथौड़ा लेकर के वार कर रहा होता। लेकिन साहब चुनाव आयोग जो है, पता नहीं BJP का नाम आते ही, ये मैं इसलिए इस बात को डायरेक्टली कह रहा हूं, चुनाव आयोग बता दे इस बात को कि ये बिल्कुल सही बात है, तो फिर इसी प्रकार से जो है वो सारी पार्टियां कहने लग जाए, इसी प्रकार से ओवैसी कहने लग जाए कि बाबरी मस्जिद जो है दोबारा बनवा करके अगर चाहते हो तो हमें वोट दीजिए। ये कोई बात हुई साहब? इस तरीके से जो है देश में लोकतंत्र चलेगा, इस तरीके से देश में चुनाव चलेंगे कि मंदिर बनवाना है तो हमें वोट दीजिए, मस्जिद तुड़वानी है तो हमें वोट दीजिए, ऐसे चलेगा क्या अब? और अगर यही सब कुछ हो रहा है तो फिर क्यों जो है इस बात का ढकोसला दिया जाता है कि साहब निष्पक्ष तरीके से हो रहे हैं। हर जो है वोटिंग से पहले चुनाव आयोग की तरफ से राजीव कुमार जी आकर के बताते हैं कि नहीं नहीं, बहुत एकदम चेहरे पर मुस्कान लेकर के। जब ये आप कार्रवाई नहीं कर सकते हैं तो चेहरे की मुस्कान और आपके जो निष्पक्षता है उसका ढोल पीटना, उसका फायदा क्या है राजीव कुमार जी? अगर आप इस पर कार्रवाई नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इसको सही होने का सर्टिफिकेट दे दीजिए कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
कहीं अमित शाह जी ऐसे मूर्ति ले, राम मंदिर की तस्वीर लेकर के खड़े हो जाते हैं, कहीं योगी आदित्यनाथ, कहीं मोदी जी। कमाल हो रहा है साहब। देखिए राज बब्बर ने क्या लिखा है। राज बब्बर ने लिखा है कि 2004 में 1999 की अपेक्षा वोटिंग घट गई थी, नतीजा ये कि अटल की सरकार चली गई थी। इस बार पहले ही चरण में घट गई वोटिंग, प्रधानमंत्री को वोट बढ़ाने के लिए मंच से अपील करनी पड़ी है। और नतीजा क्या होगा? सरकार फिर से तीसरी बार या सरकार ये भी चली जाएगी। अब देखिए वोटिंग में ए, भास्कर की खबर का एक हेडलाइन आपको दिखा रहा हूं मैं। वोटों पे यूं भारी बयाव री, रीलू, ये राजस्थानी भाषा में लिखा है, उनचास दशमलव उनतीस परसेंट मतदान, सबसे दस साल में सबसे कम, पिछले दस साल में सबसे कम मतदान हुआ है, उनचास फीसदी मतदान हुआ है। वोटों पे यूं भारी बयाव रीलू, उनचास फीसदी मतदान हुआ है। सुबह सात से शाम छह बजे तक मतदान हुआ, फिर भी 2019 के मुकाबले पांच दशमलव आठ तीन परसेंट कम वोटिंग हुई है। तो ये कम वोटिंग, ये कम वोटिंग जो है वो अपने आप में ये बताने के लिए काफी है कि ये क्यों आखिरकार जो है वो वोटिंग में दिक्कत हो रही है। और वोटिंग केवल कम हुई है ये बात नहीं है। आप जरा ये खबर देखिए एबीपी न्यूज की, प्रशासन ने मेरे गांव में असली वोट भी नहीं डालने दी, वोटिंग के बाद संजीव बाल्यान का आरोप। अब ये संजीव बाल्यान कौन से प्रशासन पर आरोप लगा रहे हैं? नरेंद्र मोदी की सरकार, उस सरकार में मंत्री ये, योगी आदित्यनाथ की सरकार उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में जो है वो डबल इंजन की सरकार, विधायक, सांसद, सब कुछ तो ऊपर से लेकर के नीचे तक इन्हीं का है। तो प्रशासन किसका है साहब? और अगर ऐसा प्रशासन हो गया है आपके रहते रहते कि डबल इंजन की सरकार के एक सबसे मजबूत सांसदों में से एक सांसद की भी अगर ये हालत हो गई है कि उनके गांव के अंदर असली वोट भी नहीं डाले गए, इतनी गुंडागर्दी अगर हो रही है प्रशासन की, तो इसको लेकर के किसका इस्तीफा मांगा जाए? इसको लेकर के क्या जो है वो ये भूपेश बघेल का इस्तीफा मांगे, अखिलेश यादव का इस्तीफा मांगे, अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा मांगे, rahul gandhi का मांगे, किसका इस्तीफा मांगे? अगर प्रशासन इतनी गुंडागर्दी कर रहा है कि आपकी असली वोट भी प्रशासन डालने नहीं दे रहा है, तो फिर किससे जो है पूछा जाएगा सवाल?
तो ये कुछ जो है वो चीजें मैं आपको दिखा रहा हूं। और एक चीज जो है जो भाजपा के पक्ष में जो नेगेटिव तरीके से जा रही है वो ये कि भाजपा के नेताओं ने जो कहा अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार, और 400 पार किस लिए? संविधान बदलना है। ये चीज भी BJP के नेगेटिव में चली गई। ये आप देखिए, BJP उम्मीदवार लल्लू सिंह का बयान, संविधान बदलने के लिए भाजपा को दो तिहाई लोकसभा सीट दीजिए। अब दो तिहाई तो छोड़ दीजिए आप साहब, वोटिंग तक जो है उतनी नहीं हो पा रही है। पिछली बार जो स्थिति थी वो भी स्थिति इस बार नहीं दिखाई दे रही है। दो तिहाई तो बहुत दूर की बात हो गई। तो ऐसे नेताओं के बड़बोले बयानों से भी BJP को नुकसान हुआ और BJP को इस बात को जो है वो अब समझ में आ रहा होगा कि कैसे जो है वो चीजें अब BJP के लिए बैकफायर हो कर रही है, कैसे कुछ चीजें अब BJP को नुकसान पहुंचा रही है। लेकिन अभी भी अगर BJP ना समझे, अगर BJP अभी भी ना संभले, तो फिर आप समझ लीजिए क्या हो सकता है। देखिए एक बात समझिए आप, ये जनता जो है वो अच्छे अच्छे की हिकड़ी निकाल देता है। जनता एक ऐसी है जो बड़े से बड़े प्रधानमंत्री की, बड़े से बड़े नेता की, बड़े से बड़े उम्मीदवार की वो चंट एकदम से चंद मिनटों के अंदर उसकी हिकड़ी निकाल देती है। और एक उदाहरण मैं आपको दिखाता हूं, असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ BJP की नेता है माधवी, चुनाव लड़ रही है वहां पर लोकसभा का। अच्छी बात है, लड़ना चाहिए, दमखम दिखाना चाहिए, लेकिन मतलब एक होता है ना कि चुनाव लड़ने के लिए, पोलराइज करने के लिए या किसी किसी न किसी तरीके से अपने आप को पिक्चर में लाने के लिए कुछ भी करेंगे। इनकी एक वीडियो वायरल हुई, इनकी एक वीडियो वायरल हुई जिस वीडियो में ये ऐसे करके मस्जिद दिख रही है एक, और ऐसे करके जो है वो तीर छोड़ रही है। बाद में सफाई देने लगी कि मैं तो मस्जिद की तरफ नहीं कर रही थी, ये मेरी वीडियो को तो गलत तरीके से जो है पेश किया जा रहा है। भाई ऐसे करके, और बड़ा उनका जो है वो मैं तो कर भी नहीं पाऊंगा उतनी शानदार तरीके से, उनका तरीका ही अपना अलग था। और अब देखिए वही जो है वो ऐसे करके कि एक बार तो मौका दीजिए, एक बार तो मौका दीजिए। पुरानी बात नहीं है, अभी दो दिन पहले कुछ और, दो दिन बाद में कुछ और। तो ये जनता की जो है वो जनता की ताकत है कि जनता अच्छे अच्छे को जो है वो बता देती है, अच्छे अच्छे को रास्ता दिखा देती है। ये जनता की ताकत है। और इसीलिए साध्वी जो ऐसे कुछ कर रही थी वो अब ऐसे ऐसे कर रही है कि एक बार नक्को ऐसा काम करेंगे आपको जो है वो कभी पूरी जिंदगी में तकलीफ नहीं होगी। कुछ तस्वीरें, कुछ वीडियो उनकी आप देख लीजिए।
तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें ये बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से जो है, किस तरीके से BJP ने एक माहौल खड़ा किया, लेकिन उस माहौल का पहले ही झटके के अंदर जो है वो भरभराई होने ल-, भरभरा के साथ में वो गिर रहा है। और ऐसे में इसको संभालने के लिए खुद प्रधानमंत्री को मोर्चा संभालना पड़ा है। जो माहौल भरभरा रहा है BJP का इस वक्त में, उसको रोकने के लिए, उसको बचाने के लिए नरेंद्र मोदी को आगे आना पड़ा है। rahul gandhi तो बार-बार कह रहे हैं, rahul gandhi तो बार-बार कह रहे हैं, वो अभी भी कह रहे हैं, आज का भी बयान है उनका, मैं आपको सुना देता हूं कि इनकी 150 सीट से ऊपर नहीं आएंगी, 150 सीट से ऊपर इनकी आनी ही नहीं है। एक बार ये भी सुन लीजिए।
अब सवाल उठता है, हमारा गठबंधन क्या करने जा रहा है? देखिए, ये जो BJP के लोग बोल रहे हैं कि इतनी सीटें आएंगी उतनी सीटें आएंगी, मैं सीधा बता देता हूं आपको, इनको 150 से ज्यादा नहीं मिलने वाली है। ये जो भी कहना चाहे कह लो, 150 से एक ज्यादा नहीं आने वाली।
अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये जो कम वोटिंग हुई है, जो वोटिंग का परसेंटेज जो गिरा है, इससे क्या वाकई ये माना जाए कि BJP फंस गई है? और इस बात का एहसास अब नरेंद्र मोदी को भी हो चला है। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल इसमें यह उठेगा और यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि अगर BJP की सचमुच ऐसी हालत है, BJP को भी अंदर खाने इस बात का एहसास हो रहा है, तो नरेंद्र मोदी का अगला एक्शन होने क्या वाला है? क्योंकि चुनाव में हमने देखा है कि वो जब जब भाजपा फंसती है, ये जहां जहां पर कमजोर स्थिति में होती है, तो वहां वहां पर फिर पता नहीं क्या क्या होता है। तो अब मैं तो इंतजार ही कर रहा हूं, आप लोग बताइए। खैर आप लोग क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए Online News India को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।